बाए सब वाइल टूर वाइल टूर पे जा रहे हैं आप वाँ वाँ तो प्लैन बना कैंसल हुआ फिर बना फिर कैंसल हुआ और फाइनली डिसाइड हुआ कि हम लोग आज सुमुरीर जाएंगे तो आज का सीन यह है कि ताइम ओचुका है साधे दस काफी लेट हो गया है और क्योंकि प्लैन बन रहा था कभी कभी कैंसल हो रहा था कभी बन रहा था कभी जाने वाले थे एक तो अबरार भाई जो मैंने पहले वीडियो में दिखाया था और एक है हमार मेरक है इम्तियास भाई जो मेरे साथ ही बेटरрах इम्तियास भाई इस होटल के ओनर है है तो आप इम्तियास भाई कहाते हैं अब गुलमक्स है तो कश्मीर से हैं यह भी मारे साथ जाना चाहते थे बड़ जो अबरार भाई हैं उनको कुछ काम आ गया जिस रीजन से उन्हें आफिस जाना पड़ा और इनके पास अभी कोई कंवेंस है नहीं फिलाल तो अब और दूसरा यहां पर ले में जो मौसम है वह काफ कियाते हो थोड़ी दूर चलते हैं तो चलते अगर मौसम ऐसे खराब रहा तो फिर वापस आजएंगे उप तो जो भी होता है जैसा भी होता विल अपडेटियो तो यह हमारे शौकत भाई शौकत भाई कहां से हो खें गुलमक से शौकत भाई ने हमारी इतनी सेवा करी है र और अगर कोई भी ले लद्दा खा रहा है तो यह है नाज गैस्ट हाउस मैं हाइली रिकमेंड करूंगा कि यहां पर आओ और यहां पर स्टे करो मुझे बहुत अच्छा लगा चलो अब मिलते हैं बाइक पर बाइब शॉगत बाइब से तैसे जैसे हम लोग सो मुरीरी के लिए निकली गए का फिलेट हो गया इस 1230 और अब देखते हैं आगे कैसे कैसे हमें फेस करने बढ़ेंगे एक दुख की खबर यह है कि मेरा जो हल्मेट केम है विच इस गोप्रो हीरो 4 वो चार्ज नहीं हो रहा या तो उसके कुछ जैक में प्रॉलम है या फिर उसकी केबल में चेंज करके देख लिए बट कोई फाइदा नहीं हुआ अन हो रहा है बट बट कोशिश कर रहा हूं जितना हो सके आपको दिखा सके अभी हम लोग निकल गए ले मनाली रोड पर यहां से सो मुरीरी का रस्ता आएगा आप पता नहीं क्या क्या चैलिंजस फेस होंगे क्योंकि पैट्रॉल हमने दो किन करी किया है और कुछ पता नहीं लग पा रहेग क्या सब एक ही का है ब वही है यह वाय सो मुरीरी से आगे मनाली तक प्रेट्रॉल फ्यक्राइब कोई नहीं क्योंकि टांटी तक नहीं है अच्छा और रास्ता कहाम मिलता है यह सो मुरीरी वाला मनाली को ड़े जाते हैं अंध ड़के मिलता है वाई सब वाई तूर तो जब हम ले से निकले थे काफी मौसम खराब हो गया था फिर ठीक हुआ तो हम फटा-फट सब कुछ पैक करके निगल गए आदे राज से आए फिर खराब हुआ हमें कुछ उपर माउंटेन से फ्रेश स्नो भी दिखाई थी और यहां पर आने के बाद फिर से दूप आ गई क्या रास्ता एडर एना ओ मतलग ऐसा रास्ता है कि 15 किलिमेटर दूर की कोई चला जाय ना तो यहीं दिखेगा मुडता हुआ है अब देखे हैं अब देखे हैं क्या क्या होता है तब पहुंचते हैं कैसा मौसम होगा क्या क्या मजा आने वाला है और क्या क्या दुख चेल ले पड़ेंगे माहे है यहां से 100 किलो मेटर नीचे नदी है यहां सड़क है और चार तरफ पहाड़ है और हम चलने है अभी भी चलने है अभी तक तरोड की कंडिशन बहुत ही मस्क है मजा आ रहा है इक दुब राइट परने में बट मुझे उम्मीद नी है कि आगे भी ऐसा ही रस्ता रहोगा तर्दर दर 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 तर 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 फिर दुबारा से एक और आप प्रोड यहां पर भी अच्छी है अराउंड 50-60 मीटर का जो पैश था वो थोड़ा खराब था यह पहले भाईकर्स हैं अभी तक इस रोड पर जो कुछ नजर आएं अदर्वाइस इससे पहले सब कुछ साफ था और मिश्रल तरुण। पुजा रहा हमारे वर्ल्ड ट्रैवलर इस वाकर चल रहे हैं क्योंकि मुझे द्यान अठना इनका तो आज इनको मैं पकड़के लेकर चल रहा हूँ हैं अपने साथ-साथ सामान का भी ध्यान लग रहा हूं और रुकने भी नहीं दे रहा है क्योंकि कल यह हर 5 km में रुक रहे थे और जब भी हम इनका वेट करते थे और यह आते थे तो इनके पास एक नए एक्सक्यूज होता था मैं किर गया मैं चड़ गया मैं उतर गया पता नी क्या बोलते थे हैं आप समझ में नहीं आता था जहां रख रहूं दाकि एक हो ना जाये दर उदर समझाना बड़ा मुश्किल पड़ जाता है इनको कभी-कभी चलो एनिवेज मैं सिर्फ मजाक कर रहा हूं और मजाक में ही अचा है आगे चड़ाई है तो तरुन चड़ गया चल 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 जई कि वीडियो गेम स्टार्ट हो गई कभी यहां से कभी वहां से कभी यहां से यहां से यहां से बूर दूर तक सड़क का ना इसको तोड़ तोड़ के निकाल रहे हैं देखो तोड़ रहे हैं इसको और यह बढ़िया रोड फाइनली आ गया अल्मोस्ट 10-12 किलोमेटर्स का रस्ता जो था वह बहुत ही खराब था हो गया बस अब देखो क्या रोड है फिर से वही नदी वही सड़क वही पाड और हम चलने हैं नो नट अगेन अब है यार फिर से वही रोड दूर दूर तक बस यही नजर आ रहा है वह वहां पर सामने है सब जगह एक चीज दिखाऊ यह दिखो फैना वसम यह हाँ परपल और यह यहलो GIRL और यहाँ कुछ और, यहाँ तो मल्टी कलर है, और उपर आस्मान, वाउ जब सब चले जाते हैं, तब हमारे तरुन भाई सब, हिलते हैं, तो भी तुक सम पिक्चर्स हेर, व्यू ही ऐसा था कि निकलने का मदी नहीं करा, चल दे वहाँ आए, जब से ले से चलें, अभी तग हमने ना पानी पिया ना कुछ खाया, ताइम हो गया है, 4.13, एंद टैंपरिचर इस 14.5, यहां पर है, हाँ कुछ लग रहा है, यहां पर है, कुछ नहीं करता है, कुछ करता है, कफीं हैंसे कितना है, अभी खाते है, कुछ पर पता करते है, मेरा तो आक़ू सभाना है, यह हम को जी एपाना हो है, मु मु पॉमों। म् हम लोग पहुंच गया है, बहुत ही सुन्दर बहुत ही ब्यूटिफुल वैली है यह है यह इंडर्स फ्यू रेस्टोरेंट में हम लोग कुछ खाने के लिए रुके हैं और देखते हैं क्या-क्या खाने के आप्शन्स अविलेबल हैं एक बार थोड़ा अंदर का आपको दिखा देता हूं वियू बहुत है बाहर मुसम काफी थंडा है लेकिन जैसे अंदर उसे अलग तरह की कर्मी आप है मेभी बिकॉज ऑफ किछन या तो चलो देखते हैं और फिर यहां से निकलते हैं सो मुरी के लिए बहुत ही अच्छा सा लंच की आमने यहां रेस्टोरेंट की आंटी थी एक बहुत ह अच्छी थी और बहुत ही मजाग्या टाइप की मैंने खाया दालचावल मिक्सवेच मैलिकाने मैगी रोहित तरुन और आत्याने दालचावल चौमिन यहां पर यहां पर नीचे आंटी ने बताया है कि यहां पर हाट वोटर स्प्रिंग है एक बार यहां पर जरूर जाना पर हमारे पास अभी टाइम नहीं है टेम की थोड़ी सी कमी है अगर टेम होता तो हम जरूर जाते क्योंकि यहां अगर ठंड बढ़ गई तो बाइक चलानी मुश्किल हो जाएगी तो सफर दुबारे से शुरू इन दिस ब्यूटिफुल वैली आए गैस नीचे से जाना होगा माही है यहां से 15 और 16 किलो मेटर और जो रास्ता बताया है वो बताया कि माही के बाद से जो रास्ता है वो इतना अच्छा नहीं है बट अभी तक सब कुछ बढ़िया सब मजे में मौसम बहुत ही थंडा हो गया है तामपरिचर इस 13.5 और ताम इस 5.16 इन दे एवनिंग एनिवेज थंड लग रही है मुझे रास्ते खराब सहूंगा मैं आप इंजोए गरो इस वियू को हम लोग माहे पहुच गए यह एफिंक चैक पोस्त है जम्मू एं कश्मीर पुलिस यहाँ पर हमें अपने पर्मिट शो करने होंगे तर उनको यह बांद देते हैं हत्कड़ी से सुन रहूंगा है वह यह कैसा फूल है अब अब आपरे अब तुक्रते वह रहें बड़े बड़े अइसा लग रहा है हम सीदे नी हम नीचे जा रहे हैं मुझे नी पता इस वक्त हम लोग कहां चल रहे हैं अल्मोस्ट आदा घंटा हो चुका है बट कोई भी इंसान कुछ भी नदर नहीं आए ना कोई माइल स्टोन है टेंपरेचर 10 डिग्रीज टाइम 551 और रोड की जो भी हालत है वो आपके सामने है आगे है आगे है पूछने के लिए रुकाता मैं भी क्या अमेजिंग बरफ यार क्या बनाया भगवान ने तो यह जो छोटा सा गाहों आए था यहां से अपने लिया है लेफ्ट फॉर सोमुरिदी और सही बताओं तो यहां देखके जो ब्यूटी है यहां कि वो देखके मुझे लग नहीं रहा कि आम इन इंडिया अब यह जान लो कि इंडिया कि इतना खुबसूरत है अमेजिंग है है प्राऊचे शीड है कि अंडिया शmasıय न splendid सचिंया चा़ट विए रेन इंडिया तक गाहि का दैसने है कि अरे हंग के पैंग की साइट थे मां चांघा को बोल रहा है ओं टेन सिलं सही ही किने मांटें सिनस में यह पता नहीं क्याிopf सायद मेर को ऐसा लगता है कि जैसे मालो कोई फर्स जाए यहां पर अगर कोई भी यहां से आने जाने वाला ट्रैवलर फर्स जाए तो he can use it क्योंकि इसके अंदर देख वो वेंटिलेशन के लिए पाइप भी दिया हुआ है और विंडो भी है यह देखिए सारा बना हुआ भी शे इंसान के रहने का यह है यह हमारे लेल अद्दाग की सुंदरता और अभी टैंपरेचर है 7.5 इस चिलिंग कोल्ड आथ फ्रीज़ हो रहे है है क्यों है अगे दिए बादल सीधा जा रहा है कि ऐसे कर के हो रहा है पता है क्या हुरा है संजमें नियारा अपर यहां पर यहां पे दें यहां किया तो रहा है वहार हमारे इस वाट परी हवाय है आप रास्ते थोड़े से खराब हैं बट फरक नहीं पड़ रहा क्योंकि इतना अच्छा व्यू है इस ताइम इवनिंग में मैं यह व्यू देख रहा हूं और इस ताइम मैं आप से ट्रैवल कर रहा हूं मजा ही आगया अज़ा आज का दिन कैसा रहा कैसे हम लोग यहां तक पहुंचे बताना शब्दों में बहुत ही मुश्किल है हम पहुंचे अरांट 7 बजे, हम लोग चले थे ले से 11.30 बजे और यह आने से almost 40 km पहले हम लोगों को ऐसा होगा था कि यह नो मेंस लेंड है और जब हम लोग यहां पहुंचे तो ऐसा लग रहा था कि यह इंडिया का end है और आगे आपको कुछ नहीं मिलेगा बट एक होप थी कई किलो मेटर तक हम पैदल चलते रहे चलते रहे चलते रहे चोटी सी लेक आती है सो मुरीरी से पहले तो हमको लगा कि शयद वह सुमुरीरी है वहां पर कोई स्टे कोई होटल कोई भी चीज एवलेबल हमारे साथ और रास्ते में एक जगह पर स्नूफॉल भी ने लगी अब सारे लोग यहीं सोच रहे थे कि हम वापस कैसे जाएंगे अगर आगे कुछ नहीं मिला तो लुकिली चलते चलते एक गंटे बाद हमें एक गाड़ी मिली जिसने हमें बताया कि बीस बीस मिनिट का रस तो जैसे तैसे करके एक जगह हम पहुंचें वहार में आर्मी वाले मिलें एंट्री हुई परमिट शोग करें हमने और उननों बताया कि 300 मीटर अगे कुछ मिलेहा थे 300 मीटर आगे हम आए तो हमें कुछ होटल वगेरा मिले हमने यहां पाता किया हमने कुछ नहीं पूचा हमने सीधे अंदर आए अभी मूव भी नहीं दोया सब लोग ऐसी बैठे में और थोड़ी दिर में हम लोग डिनर करना ही चाहेंगे किसी को अपना कोई करना है अगर इसी को ही यहां पर आये तो मैं यह कुँगा कि बहुत ही ब्यूटिफुल रस्ता है हमने पहली बार देखा है बहुत-बहुत-बहुत सुन्दर सेंडरी बीच में तो जरूर आईएगा अगर आप ले आगे हैं हद से दाधा ब्यूटिफुल है इससे पहले मैंन लेल अधाक मैंने औरोइतने किया हुआ है और ऐसा हमने कभी नहीं रेखा बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत मेरे निकल जाएं ताकि पांच यह मैक्सिम छेवे तक आप यहां पहुंच जाओ नाइ नते चलो गाइस टेक कियर गुड़ नाइट बाबाए श्रबागे लाइट बाएट बाएट नाइट बीट वेखिया किते हैं काका यहन भी मानिको देदे बुड़ीनु रात हम जम्या है वड़ी होकी बड़ी ओकियां है थे पुत है पुत है पुत मेरे हाथ पैर सुन पेंड़ आवा मैने मानिको कुछ गवड़ीनु पिवा दे प है मैं तहां तो कहीं है कंजरा फोट वाखिची जांडिया अगर मीता पादे मेरे अंदर है डांड है कैसा लगा व्यू अभी यहां के टैंप्रिचर के बारे में अगर मैं बात करूं तो काफी ठंडा है और धूब भी काफी तेज है लेकिन जो हवा है वह एकदम चेल्ड है यहां पर अगर देखें तो इदर काफी सारे पहाड़ है जिस पर बरफ भी है मुझे ऐसा लग रहा है कि कुछ हवा बरफ से होके आ रही है एंड यहां देट्स वाइट इस फ्रीजिंग कोल्ड कल रात को मिया रोके इतना जादा चिल्ड था इतना जादा फ्रीजिंग टैंपरेचर था कि बाहर हमसे खड़ा ही नहीं हो जा रहा था अगल की आपकी यहां सास चड़ रही है और सोमुरी जो है वो सी लेवल से फिफ्टीन थाउजन फोर अंडर इफ आम नाट रॉंग फिफ्टीन फोर अंडर मीटर पह है और लोकेशन बहुत ही ब्यूटिफूल है और मैं सच बता हूं तो मुझे पैंगॉंग से भी बहुत अच्छा लगा तो चलो चलते हैं एक बार नीचे की तरफ और देखते हैं वासे कैसा भी वाता है वाइक समार यहां पर पार्क हैं और यह देखो हबा का फ्लोग उतना तेज है अब ही हम लोगोंने हेलमेट नहीं पहना हुआ है क्योंकि हम नीचे लेक तक ही जा रहे हैं अराउंड वन किलोमेटर है तेमपरेचर जो है वो फ्रीजिंग कोल्ट है इस शिक्स और सम्टाइम 6.5 और हाथ पूरे फ्रीज हो गए हैं लेकिन मजा बहुत आ रहा है क्योंकि ऐसी ऐसा ब्यूटिफल व्यू मैंने तो आज तक नहीं देखा I hope you like the view of सो मूरेरी अभी यहाँ पर टैमपरेचर इतना फ्रीजिंग कोल्ड है कि फोटो किछाने के लिए एक्सप्रेशन ही नहीं आ रहे कोशिश की यह कुछ अच्छी अच्छी फोटोग्राफ की क्लिक करने की बाकी सारे लोग महां पर कोशिश कर रहे हैं लेकिन लेकिन लुक अट दे व्यू यार मज़ा ही आ गया सभी अपनी लाइफ पर देख नहीं में आ ऐसा वैं आ गधार स्उटीया स्टीया सब करेंगार तर्फटोग्राफ्स दादा गुछ करनी पाया क्यूंकि कोई एक्सप्रेशन से ही नहीं नहीं आ रहे जैकेट में बहुत ठंड लग रही है अब भी निकलते हैं यहां से हम जाएंगे होटल की तरफ और वहां से ब्रिकफास करके फिर निकलेंगे and we are all set after this painful loading of luggage सबसे मुश्किल काम यही होता है ट्रिप का इसे उतारना और इसे morning में रखना and the time is 11.45 काफी लेट हो गया हम लोग अब आये हैं तो घूमना भी है तो लेक वगएरा जाके हमने enjoy किया photos वगएरा क्लिक करी थोड़ा आराम से नाचता वगएरा किया आलू पर नठाखाया कॉफी पी अच्छी गासी नीद आने लगी फिर कॉफी और पी and finally we are here मेरा लगेज रेडी है मैंने अकेले ने सब कुछ कर दिया ये दो लोग अभी तक लगे हैं अच्छा तो रोहत ने बहुत काम किया अपनी बाई को पूरा साफ किया सुबह सुबह बाई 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 और ये लोग पैट्रोल की केन को देख रहे थे और तरुन ये ये पूरी केन खाली गरिया रोई इतने चलो इसमें ना थोड़ा साफ बाई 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 चलो इसमें ना थोड़ा साब तो अभी प्लैन ये है हमारा कि हम लोग यहां से जाएंगे मनाली की तरफ डरेक्ली और जहां तक भी पहुंच पाते हैं पहुंचेंगे फिर वहीं स्टे करेंगे होफ़ली कोशिश ये रहेगी जिसपा तक आज हम पहुंच जाएं बागी देखो भगवान जानता है क्या होगा सबसे बड़ा चैलेंज यह है कि यह जो रस्ता है बीस क्लिमेटर का यह एक बार में पूरा कवर करना लेकिन इतनी सुन्दर लेक के लिए ऐसे रस्ते को कवर करके आना अब यहां पर ऐसी चलना पड़ेगा कुछ खास दिखाने के लिए है नहीं जो थोड़ा बहुत है वह राइट साइड का व्यू है एकदम क्लियर वोट रहे है एकदम क्लियर कोशिच तो कर रहा हूं दिखाने की अगर आपको दिख जा क्या डिफिर्ट डिफिर्ट कलर आ रहे है न यहां और अब दो बाय बाय समरी धी झाल